दोस्तों, अगर ये सोच आपकी है तो आप जिंदगी में अपने बिजनेस को बड़ा नहीं कर सकते हैं। कहते हैं जंगल में मोर नाचा, मोर नाचा किसने देखा, जब तक आप दिखाएंगे नहीं। अब देखिए, दिखाने के तरीके कई हो सकते हैं। खाली सुन रहे हैं उससे कुछ नहीं होने वाला है, माइंड में है उससे भी कुछ नहीं होने वाला है। नोट कर लीजिए एक डायरी के अंदर, फ्रेमवर्क बना लीजिए। फ्रेमवर्क बनाइए कि मेरे को आगे बढ़ने से कौन रोक रहा है, किस कारण से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, कौन सा पॉइंट है जिसकी वजह से मैं नहीं पहुंच पा रहा हूँ इस मुकाम के ऊपर, और गोल बनाइए दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मैं Ajay Ajmera, Ajmera fashion Surat से एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आपके अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, चाहे वो Facebook हो, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो Instagram हो, चाहे वो लिंक्डइन हो, क्योंकि फ्री का तो यही आता है। पैसा लग के करने वाला ऐड हम नहीं करते हैं, क्योंकि कॉस्टिंग नहीं बढ़ानी है हमारे प्रोडक्ट की। इसके लिए हम जो करते हैं खुद करते हैं, और फ्री वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर जितनी ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आप लोगों तक पहुंचा सकते हैं वो पहुंचाने का प्रयास करते हैं अपने सोशल मीडिया या आपके अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के जरिए। दोस्तों, आज के वीडियो का टाइटल आपने देखा होगा, जरूर वीडियो को क्लिक किया होगा, क्योंकि ये गलतियां जनरली सभी करते हैं। मैंने भी की थी, लेकिन इन गलतियों से उभर कर मैं अपने आप को बाहर लेके आया हूं। तीस साल के एक्सपीरियंस के साथ किस तरीके से मैं अपने आप को इन गलतियों से बाहर लेके आया हूं वो आज आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली जो गलती करते हैं हम लोग, अपने आप को सेठ दिखाने के लिए कि सब काम मैं ही करूंगा, कोई बाहर से मिलने आए मुझसे मिलो, मुझसे। लेस वाला आया है मेरे पास लेके आओ इसको, कार्टून बेचने वाला आया है मेरे पास लेके आओ इसको, मैं बात करूंगा, मैं मोल भाव करूंगा इससे। मिल वाला आया है मेरे पास लेके आओ, पता लगना चाहिए कि सेठ मैं हूं। अरे भाई, तेरे को इतना ही पता लगाना है तो एक सेठ की तख्ती लगा लेना गले के अंदर। काम तो बांटना पड़ेगा सेठ जी, नहीं तो काम नहीं हो पाएगा। जिंदगी भर उन्हीं में उलझे रहोगे, डेढ़ मीटर की लेस नापते रहोगे, कार्टून का ऑर्डर करते रहोगे, चाय का ऑर्डर करते रहोगे, मिल वाले से बैठ के मोल भाव करते रहोगे कि ये क्वालिटी मेरे को तो तू पाँच रुपए में छाप के दे, या सात रुपए में छाप के दे, या दस रुपए में छाप के दे। तो काम डाइवर्ट कीजिए, टीम बनाइए पूरी, हर एक एरिया के लिए अपनी एक टीम होनी चाहिए, तभी आपका काम बढ़ सकता है, बड़ा हो सकता है। जो बिजनेस छोटा आज तक उलझा हुआ है उस बिजनेस को आप अगर बड़ा करना चाहते हैं तो ये गलती कतई मत कीजिए। आपको अगर ये दिखाना है कि मैं सेठ हूं दुकान का, तो एक तख्ती लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और हर उसको बता दीजिए कि मैं हूं दुकान का सेठ, ठीक है ना।
लेकिन काम करने का जो तरीका है उसको तरीके से कीजिए। एक डिपार्टमेंट जो आपने बनाया हुआ है उसको पूरा अधिकार दीजिए कि मिल वाले से बार्गेन करनी है या लेस वाले से बार्गेन करनी है या वर्क वाले से बार्गेन करनी है, किसी से भी बार्गेन करनी है, तो वो डिपार्टमेंट, परचेज डिपार्टमेंट जो है वो आपका काम करेगा, न कि आप उन सब चीज़ों में उलझे रहेंगे। आप अपने आप को वहाँ से फ्री रखिए और नए क्रिएशन में लगाइए। मेरा मानना है कि आप जो काम कर रहे हैं अगर वो 80% भी कोई और कर सकता है या कर देता है तो आपको उस काम को सौंप करके दूसरे किसी काम में लग जाना चाहिए। ये दोस्तों जो सबसे बड़ी गलती हम करते हैं, पहले नंबर की गलती ये है। दूसरी गलती लोग करते हैं व्यापार के अंदर पैसे को बिजनेस में यूज नहीं करके एफडी कर देना। जो भी कमाई करी उसकी एफडी कर देते हैं। अरे एफडी तो आपकी इन्फ्लेशन रेट जो बढ़ रही है उसके मुकाबले एफडी रेट कम है। आज आज महंगाई दर अगर आठ आठ रुपए से बढ़ रही है, आठ रुपए प्रति सैकड़ा से, तो एफडी का ब्याज आपको मिलता है छः टका, सात टका। तो अगर आप इस तरीके से करेंगे तो भाई साहब आप घाटे में जा रहे हैं। इस चीज़ की कैलकुलेशन करके कभी देखिएगा, मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है किस तरीके से महंगाई मार जात है, वो गाना सुना है ना आपने, महंगाई डायन खाए जात है। तो ये महंगाई अगर तेज़ी से बढ़ रही है और आपकी एफडी की रेट से आपका पैसा बढ़ रहा है तो काम होने वाला नहीं है। हर बड़ा बिजनेसमैन, हर बड़ा बिजनेसमैन, आप ये ध्यान रखिए इस चीज़ का, वो पैसा बैंक में एफडी नहीं रखता है, वो बैंक का पैसा यूज करता है। इस चीज़ को गांठ बांध लीजिए। इसमें भी दो बातें हैं दोस्तों। पहली बात है, अगर आप छोटा बिजनेस कर रहे हैं और बिजनेस की शुरुआत कर रहे हैं पच्चीस पचास हजार लाख रुपए से, दो लाख रुपए से, तो कतई कभी भी लोन लेके नहीं कीजिएगा। मैं आपको फिर से सलाह दे रहा हूं, लोन तब लिया जाता है जब बिजनेस आपको बड़ा करना है। बिजनेस खड़ा करने के लिए कभी भी लोन लेना उचित बात नहीं है। ये चीज़ को गांठ बांध लीजिए दोस्तों हमेशा। अगर आप नया बिजनेस खड़ा करना चाह रहे हैं तो लोन मत लीजिए, लेकिन आपका ऑलरेडी बिजनेस खड़ा है और आप बिजनेस को बड़ा करना चाहते हैं, एक्सपेंड करना चाहते हैं, आइटम बढ़ाना चाहते हैं, कई जगहों पर और अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, तब आप बैंक का पैसा यूज़ कीजिए, बैंक का पैसा लीजिए। आपको लगता है कि भाई आप महीने का पाँच टका कमा रहे हैं और महीने का एक टका आपको इंटरेस्ट का लग रहा है, तो चार टका आपकी कमाई हो रही है, आप लोन लेने में बिल्कुल भी हिचकिचाइए मत। तो ये लोन लेने वाला जो पॉइंट था ये भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है। तीसरा सबसे बड़ा पॉइंट दोस्तों, एडवर्टाइजमेंट नहीं करना, ब्रांडिंग नहीं करना। मुझे क्या जरूरत है, व्यापारी आता है मेरे यहाँ से माल लेके जाता है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
दोस्तों, अगर ये सोच आपकी है तो आप ज़िंदगी में अपने बिजनेस को बड़ा नहीं कर सकते हैं। कहते हैं जंगल में मोर नाचा, मोर नाचा किसने देखा, जब तक आप दिखाएंगे नहीं। अब देखिए, दिखाने के तरीके कई हो सकते हैं। दिखाने का तरीका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो सकता है, दिखाने का तरीका आप कितना खर्चा उसके ऊपर करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। हम अपने प्रोडक्ट के ऊपर खर्चा नहीं करते हैं, लेकिन दिखाते ज़रूर हैं, लोगों तक पहुंचाते ज़रूर हैं। मैं जो भी प्रोडक्ट मेरे पास बन के आता है, हम कोशिश करते हैं आप लोगों तक पहुंचाएं, आप लोगों तक उसका मैसेज पहुंचाएं कि ये प्रोडक्ट किस तरीके से बनता है, उसको बनते हुए दिखाते हैं, उसको साड़ी कटती है तो दिखाते हैं। ये हर व्यापार के लिए लागू होता है। आप अपने प्रोडक्ट को कस्टमर्स तक पहुंचाइए, उनको बताइए कि ये प्रोडक्ट में क्या खूबियां हैं, कैसी क्वालिटी आप बना रहे हैं। जब तक बताएंगे नहीं तब तक आपका कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को कैसे देखेगा। इसके तरीके कई हो सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया, आप सोशल मीडिया के थ्रू कर लीजिए। जो भी आपका बजट है उस बजट के अंदर आप ऐड कर सकते हैं। आप अपने प्रोडक्ट की कॉस्टिंग बढ़ाना नहीं चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बिना बढ़ाए भी किया जा सकता है। जब मैंने 2011 के अंदर अपना यूट्यूब पे चैनल शुरू किया था ajmera fashion का, मेरे 100-200 सब्सक्राइबर भी नहीं थे। आज 4.5 लाख मेरे सब्सक्राइबर हैं। उन 4.5 लाख लोगों तक मैं अपनी बात को पहुंचाता हूं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के थ्रू। किसी भी तरीके का कोई खर्चा मेरा नहीं है, मेरा समय लगता है। एक प्रोडक्ट, मेरे को भी प्रोडक्ट की जानकारी मिलती है, मैं अपने प्रोडक्ट को बताता हूँ कि भाई ये जॉर्जेट की साड़ी है, इसके ऊपर जरी का वर्क किया हुआ है, बहुत ही सुंदर बॉर्डर इसके ऊपर लगाया हुआ है, सारी चीज़ आपको बताता हूँ। बेहतरीन पैकिंग करी हुई है, देखिए इस तरीके से पैक करके व्यापारियों तक भेजते हैं। ये सारी जानकारी हम आप लोगों तक पहुँचाने का प्रयास करते हैं। ये प्रयास करते हैं तो आप हमारे पास आते हैं, आप इसको लेके जाते हैं, आपके यहाँ बिकता है तो आप रिपीट हमसे मंगवाते हैं। तो बस यही है एडवर्टाइजमेंट, यही है और क्या है, ब्रांडिंग यही है और क्या है। आपकी खूबसूरत चीज़ है, वो लोगों को पता होनी चाहिए कि कितनी खूबसूरत है। आप अच्छी चीज़ बना रहे हैं तो लोगों को पता होना चाहिए कि वो अच्छी चीज़ आपकी उनके कितने काम आ सकती है। तो बस ये पॉइंट, अपने आप को एडवर्टाइजमेंट जरूर करना चाहिए, अपने प्रोडक्ट को लोगों तक जरूर पहुंचाना चाहिए। दोस्तों, चौथी सबसे बड़ी गलती जो अक्सर एक व्यापारी किया करता है, वो गलती होती है कि वो टीम को बढ़ाता नहीं है, बढ़ाता है लेकिन अपनी टीम के अंदर एक रामू काका उसने रखा हुआ है जिसकी पगार 20,000 है, और बस रामू काका मेरा लोयल आदमी है, इससे ऊपर की पगार का आदमी तो नहीं रखना है मुझे। यही सबसे बड़ी गलती होती है। रामू काका को सीईओ आप नहीं बना सकते हैं किसी भी कीमत पे। सीईओ के लिए तो सीईओ का ही आदमी आपको रखना पड़ेगा और उसकी सीईओ की सैलरी आपको देनी पड़ेगी, क्योंकि रामू काका तो अपना रामू काका का ही काम करते रहेगा।
और सीईओ रखने के लिए एक अच्छी सैलरी पे करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। सीईओ सीईओ की कैटेगरी का ही आपको रखना पड़ेगा, रामू काका सीईओ नहीं बन सकता है, ये चीज़ भी ध्यान रखना है। अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा पाना है तो आपको कुछ एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो बस अपनी टीम में ऐसे ऐसे लोगों की भर्ती कीजिए जो आपसे कुछ ज़्यादा जानते हो, आपके रामू काका से कुछ ज़्यादा जानते हो। जितना आप जानते हो उतना तो आप कर ही लोगे दोस्तों। तो बस अपनी टीम में ऐसे लोगों की भर्ती कीजिए जो आपको और नए मुकाम के ऊपर लेके जाएं। मैंने भी अपनी टीम में ऐसा ही किया है दोस्तों। हमारे यहाँ भी एक सैलरी की बाउंडेशन थी कि इतनी सैलरी तक नहीं से ज़्यादा बंदे नहीं रखने हैं, लेकिन आज हम अपनी टीम के अंदर अच्छे से अच्छे टीम मैनेजमेंट रखते हैं। हम उनसे सवाल करते हैं, जब इंटरव्यू लेते हैं तो उनसे सवाल करते हैं। आप भी सवाल कीजिए उनसे, आज मैं सौ करोड़ के ऊपर हूँ, तू मुझे कहाँ पे पहुँचाएगा बता। जब वो आपको डेढ़ सौ करोड़ पे पहुंचाने के लिए तैयार है तो क्या दिक्कत है, आप उसको दीजिए ना लाख रुपया सैलरी महीने की, या दो लाख रुपया सैलरी, या पाँच लाख रुपया सैलरी, जो भी बनती है, जिस हिसाब का व्यापार आप करते हैं, जिस तरीके का व्यापार आप करते हैं उसके हिसाब से। तो बस दोस्तों, कभी भी एक सैलरी बाउंडेशन नहीं रखिए, आपके व्यापार के हिसाब से, आपके व्यापार को कैसी जरूरत है उस हिसाब से अपनी टीम के अंदर मेंबर्स बनाइए और खोज के रखिए अपनी ऑर्गेनाइजेशन के बीरबल्स को, खोज के रखिए अपने नवरत्नों को। कौन है आपके नवरत्न जो आपकी इस ऑर्गेनाइजेशन को एक मुकाम के ऊपर ले जा सकते हैं, और वो बीरबल, वो नवरत्न आपको तभी मिल सकते हैं जब आप उनको उनके हिसाब से पे करेंगे। दोस्तों, पांचवा सबसे बड़ा पॉइंट, सेफ जोन से बाहर नहीं निकलते हैं लोग। सेफ जोन से बाहर निकलने के कई तरीके के मायने हो सकते हैं। आज मेरी सेल दस करोड़ की है या बीस करोड़ की, हाँ ठीक है, काम चल रहा है। अरे यही आप अपने प्रीमाइसेस को दस दुकान की जगह अगर पंद्रह दुकान कर देते हैं तो शायद आपकी जो ये बीस करोड़ की सेल है ये पच्चीस करोड़ की हो सकती है या तीस करोड़ की हो सकती है। आप दस आदमी रखे हुए हैं, आप तीन आदमी और बढ़ा देते हैं तो तीन आदमी का खर्चा आपका लगेगा, कोई बात नहीं है, लेकिन आपकी सेल भी तो बढ़ेगी। रिस्क लेना पड़ेगा दोस्तों, आपने कुछ नहीं करना, काम टीम करती है। अगर आप ये सोचते हैं कि मैं ही सब कुछ कर लूंगा तो जिंदगी में आप कभी नहीं कर पाएंगे। आपको अपनी सोच से बाहर निकलना पड़ेगा, रिस्क लेना पड़ेगा। देखिए, हो सकता है आप एक काम कर रहे हैं, उसके साथ तीन काम और बढ़ा सकते हैं। तीन काम बढ़ाने के और तरीके, आप साठ ग्राम जॉर्जेट बना रहे हैं, ठीक है, दो आइटम बना रहे हैं, तीन आइटम बना रहे हैं, साथ में दो आइटम और नए ऐड कर सकते हैं। हो सकता है एक आइटम नहीं चलता उसके अंदर, कोई बात नहीं, उस आइटम को बंद कर देंगे, नया आइटम ऐड करेंगे उसके अंदर। रिस्क तो लेना पड़ेगा, क्योंकि रिस्क है तो इश्क है। और व्यापार से जिस दिन इश्क हो गया आपका, उस दिन आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। रिस्क लीजिए, अपने आप को आगे बढ़ाइए, अपने व्यापार को आगे बढ़ाइए, अपनी टीम को आगे बढ़ाइए, अपनी ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाइए। बहुत ज़रूरी पॉइंट्स है दोस्तों, नोट करके रख लीजिएगा अपनी डायरी के अंदर। खाली सुन रहे हैं उससे कुछ नहीं होने वाला है, माइंड में है उससे भी कुछ नहीं होने वाला है। नोट कर लीजिए एक डायरी के अंदर, फ्रेमवर्क बना लीजिए। फ्रेमवर्क बनाइए कि मेरे को आगे बढ़ने से कौन रोक रहा है, किस कारण से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, कौन सा पॉइंट है जिसकी वजह से मैं नहीं पहुँच पा रहा हूँ इस मुकाम के ऊपर, और गोल बनाइए दोस्तों। आज आप 100 करोड़ पे हैं तो आपको 150 करोड़ पे पहुंचने के लिए क्या करना पड़ेगा, या आपको 150 करोड़ तक पहुंचने के लिए कौन से पॉइंट्स हैं जो आपको रोक रहे हैं। उन पॉइंट्स में सबसे ज़रूरी पॉइंट जो है उसके ऊपर वर्क स्टार्ट कर दीजिए। वर्क कैसे स्टार्ट कर दीजिए? फ्रेमवर्क बना लीजिए। आज मैं 150 करोड़ पे पहुंचने के लिए मेरे को ये ज-, काम करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, और ये काम करने के बीच में क्या आड़े आ रहा है, 4 स्टाफ एक्स्ट्रा रखने हैं, या मुझे दुकान बढ़ानी है, या मुझे सेल इतनी करनी है, उनके ऊपर फ्रेमवर्क में काम कर लीजिए। आपको सब कुछ आप ही बता सकते हैं दोस्तों। तो ये कुछ पॉइंट्स थे दोस्तों जिनको मैंने आपको बताया, जो अक्सर दुकानदार गलतियां करते हैं। 5 पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं। अगर इन 5 पॉइंट्स के ऊपर एक फ्रेमवर्क बना के आप काम करते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने बिजनेस को बड़े बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मेरा हमेशा का दोस्तों एक ही पॉइंट रहा है कि मैं इन्वेस्टमेंट अपने शरीर के निचले हिस्से पे नहीं करके मैं इन्वेस्टमेंट करता हूं यहाँ अपने ऊपर के हिस्से में। सेमिनार्स अटेंड करता हूँ, बड़े-बड़े लोगों के सेमिनार के अंदर जाता हूँ, एक अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर के साथ बैठता हूँ, क्योंकि मेरा एक ही फंडा है, या तो मैं जीतता हूँ या मैं सीखता हूँ, मैं कभी हारता नहीं हूँ। मैं 4000 की टिकट भी खरीदता हूँ, मैं 6000 की टिकट भी खरीदता हूँ, मैं 2000 की टिकट भी खरीदता हूँ, लेकिन जाता हूँ और वहाँ से कुछ ना कुछ सीख के आता हूँ, और अगर अच्छा लगता है तो उसको इम्प्लीमेंट करता हूँ अपने बिजनेस के अंदर। तो कैसे लगे दोस्तों ये 5 पॉइंट आपको जो मैंने आज आप लोगों के साथ शेयर किए हैं? सबसे अच्छा पॉइंट आपको जो लगा हो वो कमेंट करके ज़रूर नीचे आप बताइएगा। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो, ऐसी मंगल कामना के साथ मैं और आपके लिए नए-नए वीडियोस लेके आता रहता हूं। अगर अच्छे लगते हैं आपको तो लाइक कर दीजिए, और लगता है किसी के साथ शेयर करना है तो ज़रूर पहुंचा दीजिए उन लोगों तक जिनको ये पॉइंट्स कहीं ना कहीं उनका बिजनेस बढ़ाने में काम लगेंगे। और हाँ, पहली बार देख रहे हो इस वीडियो को, इस चैनल को, तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों, क्योंकि इस तरीके के वीडियोस मैं रेगुलर लेके आता हूं। और अगर सबसे पहले आपको वो मिले उसके लिए बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, नोटिफिकेशन पे ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।